Assalamualaikum, welcome to student tube, आज के इस lecture में हम बात करेंगे, chapter 5, factorization, hcf in square roots exercise है, 5.8, question है, find the hcf of the following polynomials by factor method, तो आज के जो question है, question number 6, question number 6 में हमाई पास 2x cube minus 54, यह एक term है, then second term हमाई पास 2x4 plus 18x square plus 162, ठीक है, तो सबसे पहले हम first term लेंगे, तो यहाँ पर 2x cube minus 54 is equal to, अब यहाँ पर अगर हम 2 को comma लेने, तो अंदर क्या आ जाएगा, x cube और फिर minus, अब 54, 2 के table में कब आता है, तो 27 पे आता है, ठीक है, अब यहाँ पर 2 इसी तरह से आया, अब अंदर जो है, इसे हम मजीद factorize करेंगे, तो यह हो जाएगा, x क्या cube minus 3 का cube, ठीक है, त तो यहाँ पर apply हो जाएगा formula, कौन सा formula, a cube minus b cube का, जो के equal होता है, a minus b, और a square plus a b plus b square, ठीक है, तो यहाँ पर 2 इसी तरह से रहा, अंदर आ जाएगा, x minus 3, ठीक है, और x square plus 3x plus, अब यहाँ पर 3 है, 3 क्याँ पर square आएगा, तो 3, 3 is a 9 हो जाएगा, ठीक है, तो यहाँ पर first room का answer आगे, अब second room, second room में हमाई पास 2, x4 plus 18, x square plus 162, जो के equal है, 2 को हम यहाँ भी common लेंगे, तो अंदर आ जाएगा, x4 plus 2 के double में 18 आता है, 9 पे, तो 9 x square plus 162 आएगा, 81 पे, ठीक है, आप divide करके check कर सकते हैं, तो 80 बना गया, अब यहाँ पर 2 इसी तरह से common रहेगा, अब यहाँ पर यह देखें, तो यह एक formula की शकर हम इसे दे सकते हैं, किस तरह से x square का square कर दें, plus 2, अब यहाँ पर अगर हम लिखते है, x square और 9, ठीक है, फिर plus 9 का square minus 9 x square, अब देखें, 9 x square हम क्यों माइनस कर रहे हैं, क्योंकि हाँ पर हमने plus 2 x square और 9 को add किया, ठीक है, तो हम कुछ भी अपनी तरफ से add नहीं कर सकते, तो अगर हम add करते हैं, तो इसे साथ में minus भी करते ह ठीक है, तो यहाँ पर 2 इसी तरहां से रहा, अब यह formula किसके equal हो जाता है, x square plus 9 के, ठीक है, और अगर हम यहाँ पर minus 9 x square है, तो अगर हम इसे 3 x square करकर factorize भी कर सकते हैं, तो यहाँ पर formula apply हो जाएगा, कौन सा, a square minus b square का जो के equal होता है, a plus b और a minus b, तो यहाँ पर यह हो जाएगा, x square plus 9 minus 3 x, ठीक है, और x square plus 9 plus 3 x, ठीक है, यहाँ पर यह 2 है ओपर, ठीक है, तो a square minus b square का formula apply हुआ है, अब हमने यहाँ पर उपर और नीचे common factors देखने हैं, तो यहाँ पर इस equation में हमने देखने है, और इस equation में, ठीक है, और 7 में इनके साथ यहाँ पर आजाएगा 2, ठीक है, तो अगर हम यहाँ पर देखें, उपर और नीचे expiration को, तो नीचे और उपर expiration में एक चीज़ common है, एक तो है 2, और second जो है यह bracket है, x square plus 9 plus 3x वाला, क्योंकि उपर 3x और 9 की placement में सिफ़ परक है, बाकी सब सेम है, तो ठीक है, तो h, c, f is equal to 2, and x square plus 9 plus 3x, answer, तो यह था हमारा आज का question, उमीद करती हूँ, आपको अच्छे समझ आया होगा, मज़ीद questions के लिए, मिल चैनल को कर दें, subscribe, साथ ही अपने classmates and friends से share भी जरूर करें, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए, अल्ला हाफिस,